A judgment of a court cannot be directly overruled by the legislature.
नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा। CJI DY चंद्रचूड़ मोदी सरकार के फैसले से खासे खफा नजर आ रहे हैं और आखिरकार उनका गुस्सा फूटा भी है या यूं कह लें कि दर्द छलका भी है। तभी तो सार्वजनिक मंच से वो कहीं ना कहीं मोदी सरकार को हड़काते हुए एक मैसेज देते दिखे कि खबरदार जो सुप्रीम कोर्ट के लिए गए निर्णय को आप पलटें। उन्होंने कहा कि आप अदालत के लिए गए फैसले को खारिज नहीं कर सकते हैं।
What the court has done and which cannot be undone by the legislature is to directly overrule a judgment. That is completely impermissible.
उनका यह तथ्य क्यों आया? क्योंकि बीते कुछ महीनों के आप फैसले उठाकर देखें जो सुप्रीम कोर्ट से हुए हैं, मोदी सरकार ने सब पर पलटी मार दी है, सारे फैसले पलट डाले हैं। संवैधानिक शक्तियों का दुरुपयोग करते हुए इस सरकार ने इस हाल में ही कई ऐसे निर्णय लिए जो चुभने वाले थे। खास करके CJI डीवाई चंद्रचूड़ की ईमानदारी और निर्भीक फैसले उन्हें खटकते हैं, मोदी सरकार उनके खिलाफ चली जाती है और इस बात का गुस्सा CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने hindustan times के मंच से जाहिर कर दिया है। हम आपको यहां दिखाते हैं कि CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने क्या टिप्पणी की है, क्या उन्होंने मैसेज दिया है, लेकिन उससे पहले आपको समझना पड़ेगा कि वो कौन-कौन से फैसले हैं जो लगातार मोदी सरकार पलटती रही है या फिर अनदेखी भी की गई है। सबसे ज्यादा चर्चा में हाल ही में दिल्ली सरकार को लेकर जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, दिल्ली की चुनी हुई सरकार को उन्होंने बॉस करार दिया, तो मौका देखते ही मोदी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पलट दिया और फिर अध्यादेश ले आया गया और उसे कानून की शक्ल भी दे दी गई। तो पहला कांटा जो CJI डीवाई चंद्रचूड़ को चुभा, जो हैरानी हुई, वो यही था। दूसरा मुद्दा देखिए, अब इन सब मामले में क्या खेल हुआ कि चुनाव आयोग की कमेटी जो बनाई गई उसमें CJI डीवाई चंद्रचूड़ भी थे कि चुनाव आयुक्तों का सिलेक्शन वो भी करेंगे, लेकिन मोदी सरकार ने कहा कि हमें इस कमेटी में CJI की जरूरत नहीं है, हम अपने सरकार के एक मंत्री को रखना चाहते हैं। अब यहां भी सुप्रीम कोर्ट के फैसले की अवहेलना हो गई। इससे भी CJI डीवाई चंद्रचूड़ को दूसरा कांटा चुभा।
बात इतने तक ही सिमट जाए तो अच्छी बात थी, लेकिन यहां पर हो क्या रहा है कि बैक टू बैक फैसले पलटे जा रहे हैं। आपको याद होगा ईडी के तब के चीफ संजय मिश्रा को हटाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने कई फैसले जारी किए, अल्टीमेटम दिया, लेकिन सरकार सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में ही पहुंच गई और समय मांगने लगी। यह भी CJI डीवाई चंद्रचूड़ को खटका। महाराष्ट्र सरकार को लेकर के CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने संविधान का तकाजा रखते हुए यह कहा कि जाइए स्पीकर महोदय, फैसला कर लीजिएगा, हम आपके पाले में गेंद डालते हैं। लेकिन स्पीकर साहब कुंडली मारे बैठे रहे और अभी तक एक तारीख तो मुकर्रर कर दी गई है, लेकिन कोई फैसला आया नहीं है। ये सारे केस आप देख रहे हैं और ये सब सिलसिला कहीं ना कहीं CJI डीवाई चंद्रचूड़ को नागवार गुजर रही है। तो ऐसे में अब CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने भरे मंच से जो चेतावनी दी है, जो अल्टीमेटम दिया है, वो मोदी सरकार की नींद उड़ा देने के लिए काफी है। उन्होंने पहले भी कहा कि हम में फर्क है, हम भले ही निर्वाचित नहीं होते हैं, लेकिन संविधान के प्रहरी तो हम लोग हैं और यही हमें खास बनाता है। और मोदी सरकार जनता की चुनी हुई सरकार है, तो उन्हें लगता है कि सुप्रीम कोर्ट कार्यपालिका और विधायिका में दखलंदाजी ना करे। अब यहां देखिए CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने इस वक्त क्या कहा है, देखिए अपने स्क्रीन पर। CJI ने कहा, विधायिका यह नहीं कह सकती कि हमें लगता है कि फैसला गलत है और इसलिए हम फैसले को खारिज करते हैं। किसी अदालत के फैसले को विधायिका सीधे तौर पर खारिज नहीं कर सकती है। यह एक मैसेज है। इतना ही नहीं, उन्होंने बताया कि एक विभाजन रेखा तो है, उस विभाजन रेखा को समझना पड़ेगा कि सुप्रीम कोर्ट क्या फैसला लेता है और सरकार कैसे फैसला पलटने के लिए बेताब हो जाती है। यहां पर लिखा हुआ है, CJI ने कहा अदालत का फैसला आने पर विधायिका क्या कर सकती है और विधायिका क्या नहीं कर सकती, इसके बीच एक विभाजन रेखा होती है। उन्होंने कहा कि यदि कोई निर्णय किसी विशेष मुद्दे को डिसाइड करता है और यह कानून में किसी कमी को इंगित करता है, तो विधायिका के लिए यह हमेशा खुला है कि वह उस कमी को दूर करने के लिए एक नया कानून बनाए। लेकिन गौर कीजिए, यहां पर CJI साहब का कहना है, अगर हमने आपके द्वारा उठाए गए फैसले को गलत करार दिया है, यदि सुप्रीम कोर्ट ने मोदी सरकार के लिए गए किसी निर्णय को गलत बताया और कहा कि यहां पर हमें कमी नजर आ रही है, तो उसे स्वीकारना होगा, उसे आप खारिज नहीं कर सकते। अगर आप खारिज करते हैं तो यह न्यायालय का अपमान है, संविधान का अपमान है। CJI साहब का कहना है कि आपके पास कानून बनाने का विकल्प खुला है, लेकिन तब जब सुप्रीम कोर्ट के फैसले ऐसे आए जिसमें कहा जाए कि आपके कानून में गड़बड़ी है, आप इस मामले पर कोई कानून बनाइए, तब जाकर कोई निर्णय लिया जा सकता है।
लेकिन यहां सुप्रीम कोर्ट मोदी सरकार के रवैये को गलत बताए, उनके लिए गए फैसले को गलत करार दे, तो अपने आप को सही साबित करने के लिए मोदी सरकार सुप्रीम कोर्ट के फैसले को ही खारिज कर देती है, जो कि CJI डीवाई चंद्रचूड़ को नागवार गुजरी है। अपने इस संबोधन के जरिए मैसेज दिया है कि बहुत हो गया, ये फैसला पलटने का खेल बंद करते हैं। आइए जरा आगे देखते हैं उन्होंने क्या कुछ कहा है। न्यायमूर्ति चंद्रचूड़ ने कहा कि विधायिका किसी फैसले में कमी को दूर करने के लिए नया कानून बना सकती है, लेकिन वह इसे सीधे खारिज नहीं कर सकती। उन्होंने कहा कि न्यायाधीश यह नहीं सोचते कि जब वे मामलों का फैसला करेंगे तो समाज कैसे प्रतिक्रिया देगा, और सरकार की निर्वाचित शाखा और न्यायपालिका के बीच भी यही अंतर है, क्योंकि अदालतें राजनीतिक हित को लेकर कोई फैसला नहीं करती। कि राजनीतिक हित में अगर कोई फैसला लिया जाता है तो उसमें सोचा जाता है कि जनता का वोट मिलेगा या नहीं, लेकिन अदालत संविधान के हित में फैसला लेती है। तो यह बातें मोदी सरकार को यहां CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने सुना दी है। आइए आपको दिखाते हैं आगे यहां क्या कहा जा रहा है। उन्होंने यह भी कहा कि न्यायाधीश मामलों का फैसला करते समय सार्वजनिक नैतिकता से नहीं बल्कि संवैधानिक नैतिकता से निर्देशित होते हैं। चंद्रचूड़ ने कहा, हमने इस साल कम से कम बहत्तर हजार मामलों का निपटारा किया है और अभी भी डेढ़ महीना बाकी है। ये CJI साहब ने एक मैसेज दिया है कि अगर आप सुप्रीम कोर्ट पर यह तोहमत लगाते हैं कि हम कोई काम नहीं करते, हम छुट्टियां मनाते हैं, तो हमने एक साल में बहत्तर हजार फैसलों का निपटारा किया है। खैर, इस मामले से इतर जरा ध्यान देना होगा कि मोदी सरकार जितने भी फैसले ले रही है, मोदी सरकार जैसे सुप्रीम कोर्ट के आदेश के खिलाफ लगातार जाती है, तो वैसे परिस्थिति में न्यायपालिका को चोट पहुंचती है और CJI डीवाई चंद्रचूड़ इस बात को भली भांति समझते हैं। आपको यह जानकारी दे दें कि बीते कुछ समय से CJI डीवाई चंद्रचूड़ मोदी सरकार से काफी खफा चल रहे हैं। जब भी उन्हें मौका मिला है उन्होंने जमकर भड़ास भी निकाली है। अभी भी हाल में जब वो अमेरिका गए थे तो उन्होंने मोदी सरकार पर तीखी टिप्पणी की थी और संविधान का ही हवाला देते हुए कहा था कि संविधान अगर खराब भी हो लेकिन चलाने वाले अच्छे होते हैं तो फिर वह संविधान भी अच्छा हो जाता है। ये अंबेडकर साहब का एक स्टेटमेंट था जिसे CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने दोहराया है। जरा देखिए अपने स्क्रीन पर यहां पर कहा गया था कि CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने अमेरिका की धरती से बी आर अंबेडकर को याद करते हुए एक बड़ा संदेश दिया। उन्होंने कहा कि एक खराब संविधान भी अच्छा साबित हो सकता है अगर उसे चलाने वाले अच्छे निकल जाएं। CJI ने यह बयान अमेरिका के मैसाचुसेट्स में वॉल्थम स्थित ब्रैंडिस यूनिवर्सिटी में आयोजित छठे अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन के दौरान दिया था।
आपको यह बता दें कि CJI डीवाई चंद्रचूड़ काफी नाराज हो जाते हैं जब कोर्ट रूम में उनके ही नियमों के खिलाफ कोई जाता है, और फिर जब ऐसे में सरकारें अलग-अलग तरीके से सुप्रीम कोर्ट की भावना को चोट पहुंचाने में लगी रहती हैं, तब भी वो हत्थे से उखड़ते हैं। अभी तो हाल ही में चुनावी बॉन्ड को लेकर जो सुनवाई चली, फैसला सुरक्षित रखा गया, उसमें भी चुनाव आयोग से उन्होंने पूरी डिटेल मांगी है कि आप हमें भेजिए किस पार्टी को कैसे कितना चंदा मिल रहा है और कौन है देने वाला। वो अगर सोर्स वो जानेंगे तो हो सकता है कि इलेक्ट्रल बॉन्ड को लेकर कोई ऐतिहासिक फैसला वो सुनाते हैं, क्योंकि कई ऐसे गंभीर मामले हैं जो सुप्रीम कोर्ट में अभी भी पेंडिंग है। अभी ईडी की शक्तियों को लेकर भी सुनवाई हो गई है, उस मामले में भी कोई बड़ा फैसला आना है। दिल्ली के मामले में वही होता दिखा। महाराष्ट्र की सरकार अनुचित है या उचित है यह तय ही नहीं हो पाया और यह सरकार ऐसे ही खींचती चली गई। तो तमाम ऐसे फैसले हैं जो दुखी कर देते हैं। सुप्रीम कोर्ट अब इस मामले में तय करेगा, फिर चाहे वो अडानी का भविष्य ही क्यों ना हो, वहां से भी कुछ निर्णय आए ताकि पता तो चले कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले मोदी सरकार को कितने प्रभावित करते हैं। तो क्या उन सब फैसलों के खिलाफ मोदी सरकार कोई अध्यादेश लेकर आ जाएगी और सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पलट देगी, देखना पड़ेगा। लेकिन CJI चंद्रचूड़ ने अपने इरादे जाहिर कर दिए हैं कि यह सब नहीं चलेगा, खबरदार जो आपने हमारे फैसले को पलटने की कोशिश की। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।